राजस्थान में लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आने के बाद भी सियासी पारा अभी भी गर्म है। कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन के साथ 11 सीटों पर अपना कब्जा जमाकर बीजेपी के क्लीन स्वीप करने का सपना चूर चूर कर दिया है। राजस्थान में सभी 25 सीटों पर जीत हासिल करने का दावा करने वाली बीजेपी को 14 सीट जीतकर ही संतोष करना पड़ा। इस हार के कारण बीजेपी में हलचल है। राजस्थान की पांच लोकसभा सीटों पर विभिन्न विधायक सांसद चुने गए हैं। इसके कारण विधानसभा सीटों पर विधायक का पद खाली हो गया है। इसके चलते अब फिर से राजस्थान में पांच विधानसभाओं में उपचुनाव होंगे। इनमें आरएलपी का एक, बाप पार्टी का एक और तीन कांग्रेस के विधायक शामिल है।
नमस्कार, Janta Darbar News में आपका स्वागत है। मैं हूं पुनीत शर्मा और आप देख रहे हैं Janta Darbar News. सियासत में कयासों का बाजार गर्म है। पांचों विधानसभा सीटों पर अब विधायकों का कौन होगा उत्तराधिकारी। दरअसल इन पांच विधानसभाओं की सीटें खाली होने से उपचुनाव होंगे। राजस्थान में लोकसभा चुनाव के चलते कांग्रेस और आरएलपी ने इंडी गठबंधन के तहत अपने पांच विधायकों को चुनावी मैदान में उतारा। इस दौरान देवली उनियारा, झुंझुनू, खींवसर, बांसवाड़ा की चौरासी और दौसा विधानसभा के विधायकों ने चुनाव जीत लिया। इसके चलते इन विधायक विधानसभा सीटों पर विधायक का पद खाली हो गया। ऐसी स्थिति में फिर से इन विधानसभाओं पर उपचुनाव आयोजित किए जाएंगे। बता दें कि किसी भी विधानसभा सीट खाली होने के बाद छह माह के दौरान वहां चुनाव आयोग की ओर से उपचुनाव आयोजित किए जाते हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं देवली उनियारा विधानसभा सीट की। टोंक जिले के देवली उनियारा विधानसभा में कांग्रेस नेता एवं पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट के करीबी हरीश मीणा दूसरी बार लगातार यहां से विधायक चुने गए थे, लेकिन इस बार कांग्रेस ने उन्हें लोकसभा चुनाव में टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट से मैदान में उतारा, जहां उन्होंने दो बार के बीजेपी के सांसद रह चुके सुखबीर सिंह जैनपुरिया को पटखनी देते हुए चुनाव जीता। ऐसे में अब सियासी चर्चा शुरू हो गई है कि देवली उनियाल से हरीश मीणा को उत्तराधिकारी कौन होगा। राजनीतिक जानकारों द्वारा माना जा रहा है कि देवली उनियाल में टिकट का निर्धारण सचिन पायलट और हरीश मीणा मिलकर करेंगे। अब देखना होगा कि दोनों नेता किसके टिकट पर अपनी मोहर लगाते हैं। अब बात झुंझुनू विधानसभा सीट की करें तो झुंझुनू विधानसभा में भी ब्रजेंद्र ओला विधायक चुने गए थे। उन्हें भी कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के दौरान झुंझुनू से चुनाव मैदान में उतारा। अब ब्रजेंद्र ओला जीतकर सांसद बन चुके हैं। इस स्थिति में झुंझुनू विधानसभा की सीट एक बार फिर खाली हो गई है। झुंझुनू कांग्रेस के दिग्गज शीशराम ओला की राजनीतिक कर्म भूमि रही है। लोकसभा चुनाव हो या विधानसभा चुनाव, झुंझुनू में ओला परिवार की छाप हर चुनाव में देखने को मिली है। कयास है कि ब्रजेंद्र ओला के सांसद बनने के बाद खाली होने वाली विधानसभा सीट पर कांग्रेस उनके बेटे अमित ओला को मौका दे सकती है। इसके अलावा ब्रजेंद्र ओला की पत्नी राजबाला को भी चुनाव लड़ाया जा सकता है।
नागौर जिले की खिमसर विधानसभा सीट की बात की जाए तो ये आरएलपी प्रमुख हनुमान बेनीवाल का गढ़ है। इस सीट से बेनीवाल तीन बार विधायक बने हैं। हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव में एक बार फिर लगातार दूसरी बार बेनीवाल नागौर सीट से सांसद चुने गए हैं। उन्होंने बीजेपी की ज्योति मिर्धा को हराकर फिर से नागौर की सीट पर कब्जा किया है। बेनीवाल इससे पहले 2019 में भी यहां से सांसद चुने गए थे। 2018 में भी बेनीवाल विधायक का चुनाव जीतने के बाद 2019 में लोकसभा चुनाव में सांसद बने। तब भी उपचुनाव में उन्होंने भाई नारायण बेनीवाल को खींवसर से मैदान में उतारा और वहां चुनाव जीते। इस बार भी उपचुनाव को लेकर कहा गया है कि बेनीवाल अपने भाई नारायण बेनीवाल को फिर से मैदान में उतार सकते हैं। इसके अलावा चर्चा है कि बेनीवाल पत्नी कनिका बेनीवाल को भी उपचुनाव लड़वा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि बांसवाड़ा जिले की चौरासी सीट की। तो राजस्थान में 2023 के विधानसभा चुनाव में पहली बार भाग्य आजमाने वाली बाप यानी भारत आदिवासी पार्टी ने तीन सीट जीती। इनमें डूंगरपुर जिले की चौरासी सीट भी शामिल है, जहां से राजकुमार रोत विधायक है। हालांकि राजकुमार इससे पहले 2018 में भी बीटीपी यानी भारत ट्राइबल पार्टी से विधायक रह चुके हैं। अब उपचुनाव में भारत आदिवासी पार्टी चौरासी सीट पर किसे प्रत्याशी बनाएगी, इसको लेकर राजकुमार के करीबी पोपट खोखरिया और दिनेश का नाम चर्चाओं में आगे है। और अब बात कर लेते हैं सबसे हॉट सीट यानी कि दौसा विधानसभा सीट की। तो दौसा विधानसभा सीट से पूर्व मंत्री मुरारी लाल मीणा ने भी 2023 के विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की है। अब लोकसभा चुनाव में मुरारी लाल दौसा लोकसभा सीट से सांसद चुने गए हैं। ऐसे में कांग्रेस उन्हीं के परिवार के किसी सदस्य पर उपचुनाव में दांव खेल सकती है। इस दौरान मुरारी लाल मीणा की बेटी निहारिका अपने पिता की सीट पर उपचुनाव के मैदान में उतर सकती है। कांग्रेस मुरारीलाल मीणा की पत्नी सविता मीणा को भी चुनाव लड़ा सकती है। इसके अलावा कांग्रेस नरेश मीणा को भी यहां से चुनाव लड़ा सकती है, क्योंकि विधानसभा चुनाव के दौरान दौसा से नरेश मीणा ने टिकट की मांग की थी, लेकिन उनकी जगह मुरारी लाल मीणा को टिकट मिला। इसके चलते उन्होंने पार्टी का काफी विरोध किया था। ऐसे में संभावना है कि पार्टी नरेश मीणा को अब संतुष्ट करने के लिए दौसा से चुनाव लड़ा सकती है।
राजस्थान में लोकसभा चुनाव संपन्न होने के बाद अब बीजेपी का भी अगला फोकस राज्य की पांच विधानसभा सीटों के उपचुनाव पर है, जहां बीजेपी को उन पांचों सीटों पर पिछली बार हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन इस सीटों पर फिर से बीजेपी को कम बैक करना आसान नहीं होगा। पांच विधानसभा सीटों में से तीन सीटों पर कांग्रेस ने पिछली बार जीत हासिल की थी। इनमें देवली उनियारा और दौसा विधानसभा सीट बीजेपी के लिए चुनौतीपूर्ण है। इसकी वजह यहां कांग्रेस के दिग्गज और गुर्जर और मीणा नेताओं की जुगलबंदी है। इसके कब्जे से बीजेपी के लिए सीट निकालना बड़ी चुनौती है।
दौसा और देवली उनियारा विधानसभा सीट पर कांग्रेस नेता सचिन पायलट का बड़ा दबदबा है। वहीं देवली में सांसद हरीश मीणा तो दौसा में मुरारीलाल की अच्छी पकड़ है। अब तो उपचुनाव का घमासान शांत होने के बाद ही पता चल पाएगा कि इंडी गठबंधन की सभी पांचों सीटों पर भाजपा सेंध लगाने में कामयाब होती है या विधानसभा चुनाव के बाद फिर से उपचुनाव में भाजपा को कांग्रेस से पटकनी देने में कामयाब होती है।